नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र, BrahmandsiddhiAstro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि यदि आपकी वृषभ राशि है तो आपका जो बॉयफ्रेंड है उसमें किस प्रकार के क्वालिटीज़ या फिर गुण होने चाहिए, किस प्रकार का वो होना चाहिए, उसके संदर्भ में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है BrahmandsiddhiAstro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियाँ हैं, इन सभी बारह राशि के लिए उनका बॉयफ्रेंड किस प्रकार का होना चाहिए उसके संदर्भ में वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि यदि आपकी वृषभ राशि है तो आपका बॉयफ्रेंड किस प्रकार का होना चाहिए चाहिए। देखिए, हमने अमूमन तौर पर हम देखते हैं, सुनते हैं कि अगर आपकी वृषभ राशि है तो किस राशि का आपका बॉयफ्रेंड होना चाहिए, किस प्रकार का होना चाहिए। तो हम जब भी किसी को बॉयफ्रेंड करते करते हैं तो वो बॉयफ्रेंड दिमाग से नहीं होता, वो दिल से होता है। तो उसकी मतलब वो जो बॉयफ्रेंड होता है, वो जो व्यक्ति होता है, तो उसका स्वभाव नेचर किस प्रकार का होता है, उसमें कौन सी अच्छी बातें, वो सभी देखकर, वो जो सभी बातें वो देखकर हम उसको बॉयफ्रेंड बना देते हैं। हम किसी की उसकी राशि नहीं पूछते, उसकी जन्म तारीख, जन्म का समय, जन्म का स्थान, ये बातें वो पूछते नहीं। लेकिन हम ये ज़रूर देखते हैं कि उस वो जो लड़का है या फिर वो जो व्यक्ति है उसमें किस प्रकार के उसके जो क्वालिटीज़ है, वो गुण गुण किस प्रकार के हैं, इसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले हमें यह जानना ज़रूरी है कि सामने वाले से ज़्यादा हमें अपने बारे में जानना ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि जब तक आपको अपने व्यक्तित्व व्यक्तित्व के बारे में पता नहीं चलता तब तक आपको ये नहीं पता चलेगा कि आप में कौन से सकारात्मक गुण है, कौन से नकारात्मक गुण है, या फिर कौन सी ऐसी व्यक्ति है, किस प्रकार की व्यक्ति है जो कि आपके लिए कंपेटेबल हो सकती है प्यार में या फिर लॉन्ग रन रिलेशनशिप में। तो चलिए जानते हैं पहले वृषभ राशि के लिए, मतलब आपके जो गुणधर्म है, आपका जो नेचर है वो किस प्रकार का है। आपकी राशि का स्वामी जो है वो शुक्र है, स्त्री आपकी राशि है, आपकी जो राशि है वो स्थिर राशि है, पृथ्वी तत्व की राशि है। तो इसका इसका मतलब क्या है, इसके मायने क्या है? पहली सबसे महत्वपूर्ण बात, आपकी जो राशि है वो थोड़ी सी सॉफ्ट राशि है, मतलब एग्रेसिव बिल्कुल भी नहीं है। जैसे कि हम मेष राशि के बारे में, सिंह राशि के बारे में या फिर वृश्चिक राशि के बारे में या फिर धनु राशि के बारे में भी थोड़ा बहुत जानते हैं कि वो जो राशियाँ हैं वो थोड़े से एग्रेसिव होती है, लेकिन आपकी राशि वैसे एग्रेसिव नहीं है, सॉफ्ट स्पोकन है। मतलब आपकी जो वाणी है वो काफ़ी मधुर होती है, आपके आपके बोलने का जो अंदाज़ होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, सोच समझ के बोलते हैं, शांत रूप से बोलते हैं और हंस कर बोलते हैं। मतलब अपनी जो बात है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आप सामने लाते हो। इसी वजह से आपकी जो इमेज होती है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है। और कभी-कभी ये भी होता है कि इतनी भी अच्छी हो जाती है कि आपको कभी गुस्सा आ भी सकता है, इसके बारे में सामने वाला सोच भी नहीं सकता। जी हाँ, वो वो थोड़ी सी नेगेटिव बात या फिर पॉजिटिव बात कुछ भी कहिए, लेकिन ये बात होती ज़रूर है कि बोलना आपका इतना मधुर होता है कि सामने वाला व्यक्ति हमेशा ऐसा ये सोच के समझ के चलता है कि भाई इस व्यक्ति का कभी गुस्सा आता ही नहीं या फिर उसकी जो भावनाएं हैं वो कभी तीव्र होती भी नहीं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, आप अपने थोड़े से बात पर अड़ते हो, मतलब अपने अगर आपने कुछ सोचा, अगर आपने कुछ समझा तो अपने बात से आप कभी भी पीछे नहीं हटते, तो ये बात थोड़ी सी निगेटिव हो जाती है। तीसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, आपका जो रहन सहन होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, वो काफ़ी अच्छा देखा जाता है। लेकिन इससे दूसरी दूसरी भी जो बात है वो भी आप में अच्छी तरीके से पाई जाती है, जो कि पॉजिटिव आप ले सकते हैं कि आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होते हैं, मतलब पैसे कहाँ पर खर्च करने हैं, कितने खर्च करने हैं, किस प्रकार से खर्च करने हैं, उसके बारे में आपको अच्छी तरह से मालूमात हो सकती है। मतलब कोई भी बात, कोई भी वस्तु, चीज़ अगर आपको लेनी है तो आप मार्केट में दस जगह घूमोगे और उसके बाद आप तय करोगे कि आपको कौन सी चीज़ लेनी है। मतलब वो जो वैल्यू फॉर मनी जिसे हम बोलते हैं वो आपको काफ़ी अच्छी तरीके से आता है, वो ये बात है। और दूसरी बात, सौंदर्य दृष्टि आपके पास काफ़ी अच्छे होते हैं। जैसे कि मैंने कहा, प्रैक्टिकल होने के बावजूद नॉर्मली हम क्या देखते हैं, जो कंजूस होते हैं, मतलब जो प्रैक्टिकल जो व्यक्ति होते हैं वो रहन सहन के ऊपर ज़्यादा, वस्त्रों के ऊपर ध्यान नहीं देते, पैसे कम खर्च करते हैं। लेकिन आपकी राशि वैसे बिल्कुल भी नहीं है। आपकी राशि जो है वो वस्त्रों के ऊपर, ड्रेसेस के ऊपर, मूवी के यहाँ या फिर गपशप में या फिर खाने पीने में खर्चा करती है। लेकिन उसमें भी देखते हैं कि कहाँ पर खर्चे करने हैं, कहाँ पर नहीं खर्चे करने हैं। खाने पीने के मामले में भी देखा जाए तो आपकी जो राशि है खाने पीने के मामले में भी बहुत आपको अच्छा लगता है, मतलब खाने में आप बहुत अच्छा मतलब रुचि लेके खाते हो, टेस्टी फूड आपको बहुत अच्छा लगता है। इसी वजह से आपकी जो तबीयत है वो थोड़ी सी थोड़ी सी ओवरवेट नहीं कर सकते, थोड़ी सी हेल्दी जिसे हम बोलते हैं वो हो सकती है। लेकिन काम करने के मामले में भी आप काफ़ी अच्छे होते हो, सोच समझ कर जो भी बातें वो करते हो, घर के घर के जो काम है, बाहर के जो काम है वो भी अच्छी तरीके से पूरे कर लेते हो। तो आपकी जो सौंदर्य दृष्टि है वो काफ़ी अच्छी देखी जाती है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, जैसे मैंने कहा ना कि आपकी जो राशि है वो प्रैक्टिकल है, तो पैसे को थोड़ा महत्व देने वाली है, लेकिन बोलने का अंदाज़ आपका काफ़ी अच्छा देखा जाता है। तो आपको बॉयफ्रेंड किस प्रकार का मिलना चाहिए या फिर आपका बॉयफ्रेंड किस प्रकार का होना चाहिए? आपका जो बॉयफ्रेंड है वो पहली सबसे महत्वपूर्ण बात, जैसे कि आपका जो नेचर है वो प्रैक्टिकल नेचर है, मतलब पैसे ज़्यादा आपकी राशि जो है वो खर्चे नहीं करती, तो आपका जो बॉयफ्रेंड है वो बेसिकली फाइनेंशियली काफ़ी स्ट्रांग होना आवश्यक है। अगर वो फाइनेंशियली काफ़ी अच्छा स्ट्रांग होता है तो आपके लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं। हालांकि आप जो है दिखने में काफ़ी अच्छे होते हैं, आपका रहन सहन काफ़ी अच्छा होता है, तो सामने वाले जो व्यक्ति है वो दिखने भी इतने अच्छे नहीं हो, लेकिन उनका रहन सहन काफ़ी अच्छा होना चाहिए, उनके कपड़े या फिर उनकी जो स्टाइल है वो काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। ये बात ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, उनको शॉपिंग के शॉपिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट होना चाहिए, या फिर मूवी देखना या फिर संगीत सुनना, नृत्य नाट्य जो भी है, डांस वगैरह, उसमें उनको थोड़ी थोड़ी बहुत महारत नहीं कहूँगा, लेकिन उसमें उस, उसमें उनकी रुचि होना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि ये जो बातें हैं वो आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हो।
दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात देखिए, सभी के बारे में, मतलब आपकी जो राशि है उनके उसके बारे में मैं, मैं बारे में मैंने कई बातें अच्छी की, लेकिन एक जो बात है वो आप में इतनी अच्छी नहीं है। आप में थोड़ा सा ईगो है। जी हाँ, आपको पता नहीं चलेगा, आप मानेंगे भी नहीं कि मुझ में ईगो कभी नहीं, लेकिन आप में ईगो है। जी हाँ, मतलब जब भी कोई भी बात, देखिए ये बात आप कभी भी महसूस कर सकते हो कि अगर आपको कोई बात पसंद नहीं आई तो वो जो बात है वो आप कभी भी नहीं मान मानेंगे। जब तक आपको नहीं लगता, जब तक आपके मन से वो बात नहीं निकलती कि ठीक है अभी मैं इसके लिए राज़ी हो जाऊंगी, तब तक वो आप बात नहीं मानते। जी हाँ, इसी इसी को हम ईगो करते हैं कि अपने बात पर अड़े रहना। तो यह जो बात है वो सामने वाले व्यक्ति में, सामने वाला जो आपका बॉयफ्रेंड है उसमें नहीं होनी चाहिए। बाकी सभी जो बातें हैं वो मैंने कहा, कहा, कहा कि वो बात अगर सामने वाले व्यक्ति में है, आपके बॉयफ्रेंड में है तो काफ़ी अच्छी लेकिन अच्छी है, लेकिन ये बात अगर सामने वाले व्यक्ति में है तो आपके लिए वो प्रॉब्लम वाली बन सकती है। फिर आप में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं। अगर वो भी ईगोस्टिक है, अगर उसमें भी अहंकार है, अगर वो भी अपने बातों पर कायम रहने वाला व्यक्ति है, तो फिर आगे जाके, मतलब पहले तो थोड़े दिन नॉर्मल हो रहेगी आपकी रिलेशनशिप, लेकिन आगे जाके उसमें प्रॉब्लम आ सकती है। फिर क्या होता है कि अगर दोनों भी ईगोस्टिक है तो फिर एडजस्ट कौन करे, तो फिर वो जो रिलेशनशिप है उसी पे, मतलब कभी कभी क्या होता है छोटी छोटी बातें होती हैं उसके ऊपर हम अड़ जाते हैं और आपकी जो राशि है वो भी अड़ जाती है। ठीक है, जी हाँ, और छोटी छोटी बातों को लेकर बड़े प्रॉब्लम हो जाते हैं और वो बड़े प्रॉब्लम आपके रिलेशनशिप में काफ़ी ज़्यादा बाधा बन सकते हैं। तो यही बात है, सिर्फ एक बात ध्यान में रखें, जो मैंने जैसे पहली जो बात कही कि आप वो जो व्यक्ति है सामने वाला वो फाइनेंशियली काफ़ी अच्छा होना चाहिए, और दूसरी बात वो मैच्योर्ड होना चाहिए, एडजस्ट होना चाहिए, एडजस्ट उसका नेचर है वो थोड़ा सा एडजस्टिव होना चाहिए। अगर ये दोनों बातें हैं उस आ, वो जो लड़का है या फिर जो भी आपका सामने वाला व्यक्ति, अगर उसमें ये बात है तो फिर आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छी तर, अच्छे तरीके से आगे बढ़ सकती है, उसमें किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कभी भी नहीं आएंगे। तो अगर आपकी vrishabh rashi है और अगर आपको बॉयफ्रेंड का चुनाव करना है तो ये जो क्वालिटीज़ है वो क्वालिटीज़ अगर आपके अगर आप सामने वाले व्यक्ति में देखते हो तो किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आपके रिलेशनशिप में नहीं आएंगी। और अगर आप ऑलरेडी किसी के रिलेशनशिप में हैं और उसमें कुछ प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आ रहे हैं तो आपकी या फिर उनकी जो कुंडली है वो देखना ज़्यादा आवश्यक होता है, क्योंकि कुंडली देखने के बाद जो व्यक्ति होता है उसके व्यक्तित्व का संपूर्ण पहलू हम सोच सकते हैं, समझ सकते हैं और उसके संदर्भ में कुछ मार्गदर्शन भी कैसा कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था, अगर आपकी वृषभ राशि है और अगर आपको बॉयफ्रेंड का चुनाव करना है तो किस प्रकार का करना होगा, कौन से क्वालिटीज़ उसमें होनी चाहिए, उसके बारे में चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, इसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना, जिसकी वजह से अपने चैनल के नए नए वीडियो जो हर दिन अपलोड होते हैं उसके लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगी। धन्यवाद।